हाय फ्रेंड्स, मैं पूर्वा आप लोगों का स्वागत करती हूँ MP SUCCESSORS में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश डेली CURRENT AFFAIRS की series62 के बारे में। और आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे 5 SEPTEMBER 2020 के CURRENT AFFAIRS के क्वेश्चंस की। 5 SEPTEMBER 2020 से CURRENT AFFAIRS के जितने भी क्वेश्चन बन सके हैं उनको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूँ, मध्य प्रदेश में जेल प्रहरी एग्ज़ाम की टेंटेटिव डेट 3 से 10 नवंबर है। आप लोगों ने अगर फॉर्म फिल किए हैं और आप लोग टेस्ट सीरीज के माध्यम से अपनी प्रिपरेशन को बूस्टअप करना चाहते हैं, सर्वश्रेष्ठ बनाना चाहते हैं, तो आप लोग जेल प्रहरी की टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर लें। परीक्षा ऐप पर अवेलेबल है। परीक्षा ऐप आपको इंस्टॉल करना होगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगी, ठीक है। और आप लोगों को प्ले लिस्ट, सॉरी, प्ले स्टोर में भी मिल जाएगी, ठीक है, परीक्षा ऐप। तो यहाँ पर अगर आप, अ, टेस्ट सीरीज ज्वाइन करते हैं और उसमें कूपन कोड यूज़ करते हैं एम सक्सेस फोर्टी, तो इसमें आपको 40% का डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। और जेल प्रहरी के अलावा, अ, परीक्षा ऐप पर M P S I, M P police, M P constable, अ, सब इंजीनियर वगैरह की टेस्ट सीरीज़ भी अवेलेबल हैं। तो आप लोग अगर किसी अन्य एग्जाम की भी प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उनकी भी टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम बात करें तो जेल प्रहरी की 20 फुल लेंथ टेस्ट सीरीज़ यहाँ अवेलेबल है, हिंदी एंड इंग्लिश दोनों मीडियम में अवेलेबल रहेगी, ठीक है। एमपी, अ, वर्ग 3 की भी यहाँ पर टेस्ट सीरीज़ वगैरह अवेलेबल है, तो आप लोग टेस्ट सीरीज़ के माध्यम से अपनी प्रिपरेशन को बूस्ट अप कर सकते हैं। और साथ में कुछ यहाँ पर, अ, मॉक टेस्ट वगैरह भी अवेलेबल हैं, वो फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, ठीक है। तो मॉक टेस्ट वगैरह भी आप लोग, अ, पर डे दें, वहाँ से अपनी प्रिपरेशन मॉक टेस्ट के माध्यम से भी कर सकते हैं। सब्जेक्ट वाइज मॉक टेस्ट वगैरह भी अवेलेबल हैं परीक्षा ऐप पर, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं यहाँ पर क्वेश्चंस की। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मध्य प्रदेश राज्यपाल एवं कुलाधिपति श्रीमती आनंदीबेन पटेल ने भोपाल से कौन से विश्वविद्यालय के ई दीक्षांत समारोह, ये आपको याद रखना है, ई दीक्षांत समारोह को राजभवन लखनऊ से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से संबोधित किया। अगर हम यहाँ पर बात करें तो, अ, मध्य प्रदेश की राज्यपाल और कुलाधिपति, अ, श्रीमती आनंदीबेन पटेल ने बरकतुल्ला, ठीक है, भोपाल के बरकतुल्ला यूनिवर्सिटी या बरकतुल्ला विश्वविद्यालय के ई दीक्षांत समारोह को राजभवन लखनऊ से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से संबोधित किया। अगर हम बात करें तो हाँ, मध्य प्रदेश के जो राज्यपाल हैं वो बरकतुल्ला कॉलेज जो यूनिवर्सिटी है, विश्वविद्यालय, उसके कुलाधिपति भी होते हैं, ठीक है। इसीलिए यहाँ पर लिखा हुआ है मध्य प्रदेश राज्यपाल एवं कुलाधिपति। जो भी, अ, राज्यपाल, अ, रहता है राज्यपाल के पद पर मध्य प्रदेश में, वह बरकतुल्ला विश्वविद्यालय का कुलाधिपति भी कहा जाता है उसको। तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है।
अगर हम यहाँ पर बात करें तो राज्यपाल एवं कुलाधिपति श्रीमती आनंदीबेन पटेल ने बरकतुल्ला विश्वविद्यालय भोपाल के दीक्षांत समारोह को राजभवन लखनऊ से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से संबोधित करते हुए कहा कि शिक्षा से व्यक्ति के जीवन में मतलब कि शिक्षा से व्यक्ति में समाज बोध का विकास होता है एवं वह समाज के सभी अंगों के प्रति आदर, समन्वय एवं सहयोग की भावना को आत्मसात करता है। ठीक है, और उन्होंने कहा कि राज्यपाल ने नई शिक्षा नीति के महत्व पर प्रकाश डालते हुए कहा कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 की संकल्पना समाज की आवश्यकता तथा विद्यार्थियों की रचनात्मक सोच, तार्किकता एवं नवाचार की भावना पर आधारित है। ठीक है, तो इसमें राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के बारे में भी डिस्कस हुआ यहाँ पर। इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करेंगे सेकंड नंबर क्वेश्चन की। हाल ही में मध्य प्रदेश उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव कितने सितंबर को सितंबर को प्रदेश के प्रधानाध्यापकों से वेबिनार के जरिए संवाद करेंगे? अगर हम यहाँ पर बात करें तो ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर होगा यहाँ पर। ठीक है, सॉरी ऑप्शन नंबर ए हमारे यहाँ पर राइट आंसर होगा पाँच पाँच सितंबर को मध्य प्रदेश उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव प्रदेश के प्रधान अध्यापकों से वेबिनार के माध्यम से संवाद करेंगे। अगर हम यहाँ पर बात करें तो आ, कोरोना काल की चुनौतियों के बीच भी शिक्षक दिवस की पारंपरिक आयोजन में मध्य प्रदेश सरकार कोई कसर नहीं रखना चाहती है। ठीक है, आपको पता है कि आज शिक्षक दिवस है पाँच सितंबर को, इसलिए मध्य प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव प्रदेश के प्रधान अध्यापकों से वेबिनार के जरिए संवाद करेंगे। और पिछले वर्षों में डायरेक्ट मतलब कि रखा जाता था प्रोग्राम और उसमें जो शिक्षक होते थे उनका सम्मान भी किया जाता था। ये प्रोग्राम ऑफलाइन रहते थे। इस बार कोरोना काल के दौरान ये प्रोग्राम ऑनलाइन रखे जा रहे हैं वेबिनार के माध्यम से। ठीक है, तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। और पाँच सितंबर को शिक्षक दिवस के रूप में मनाते हैं। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। आगे हम यहाँ पर बात करेंगे थर्ड नंबर क्वेश्चन की। हाल ही में मध्य प्रदेश में यात्री बसों के पाँच माह का वाहन कर माफ करने की घोषणा किसने की है? अगर हम यहाँ पर बात करें तो मध्य प्रदेश में यात्री बसों के पाँच माह का वाहन कर माफ करने की घोषणा मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने करी है। ठीक है, यहाँ पर अगर हम बात करें तो पाँच माह एक अप्रैल, ठीक है, एक अप्रैल 2020 से इकतीस अगस्त इकतीस अगस्त 2020 तक का ये पाँच माह का जो यात्री बसों के पाँच माह का वाहन कर होगा, वह मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने माफ़ करने की घोषणा करी है। ठीक है, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आम जनता के हित में और बस ऑपरेटर की समस्याओं को दूर करने के लिए यात्री बसों के सुचारू संचालन का महत्वपूर्ण निर्णय लिया है। अगर मुख्यमंत्री श्री चौहान ने कहा कि प्रदेश में बस संचालकों एवं उससे जुड़े लोगों की परेशानियों के दृष्टिगत यात्री बसों पर देय मासिक वाहन कर को 1 अप्रैल 2020 से 31 अगस्त 2020 तक की अवधि तक पूर्णतः माफ किया जाएगा। ठीक है, तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। आगे हम यहाँ पर बात करेंगे फोर्थ नंबर क्वेश्चन की। हमारा फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में मध्य प्रदेश भाजपा के नव नियुक्त महामंत्री कौन बनाए गए हैं? अगर हम यहाँ पर बात करें कि मध्य प्रदेश भाजपा के नव नियुक्त महामंत्री बनाए गए हैं तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए है श्री हरिशंकर खटीक जी, श्री भगवान दास सबनानी और सुश्री कविता पाटीदार और उपयुक्त सभी। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पर राइट आंसर होगा, उपयुक्त सभी। ठीक है, मध्य प्रदेश भाजपा के नवनियुक्त महामंत्री तीनों, ये तीनों लोग बनाए गए हैं, श्री हरिशंकर खटीक जी, श्री भगवान दास सबनानी और सुश्री कविता पाटीदार। ठीक है, इन तीनों लोगों को मध्य प्रदेश भाजपा के अभी हाल ही में महामंत्री बनाए गए हैं ये तीनों। ठीक है, तो इनका नाम आपको याद रखना है। आप इस फोटो क्लिप में भी देख सकते हैं, तीन महामंत्री यहाँ पर कविता पाटीदार जी, ठीक है, और श्री हरिशंकर खटीक और भगवान दास सबनानी जी हैं मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के साथ और गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा के साथ। ठीक है, आगे हम यहाँ पर बात करेंगे फिफ्थ नंबर क्वेश्चन की। हाल ही में स्वतंत्रता सेनानी, विचारक एवं शिक्षाविद grand old man of India के नाम से विख्यात सुश्री सॉरी श्री दादा भाई नौरोजी जी की जयंती कब मनाई गई है? ठीक है, तो ये क्वेश्चन भी अच्छा क्वेश्चन है एक। यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर होगा, चार सितंबर। चार सितंबर को प्रतिवर्ष दादा भाई नौरोजी की जयंती मनाई जाती है। और अगर हम यहाँ पर बात करें दादा भाई नौरोजी की, ठीक है, तो एक सेकेंड, यहाँ पर इनको दादा भाई नौरोजी की जयंती चार सितंबर को मनाई जाती है और इनको grand old man of India कहा जाता है। इतना आपको इनके बारे में याद रखना है। और ये स्वतंत्रता सेनानी थे, एक विचारक और शिक्षाविद भी थे।
नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करेंगे सिक्स नंबर क्वेश्चन की। हाल ही में मध्य प्रदेश सरकार कौन सी परीक्षा के लिए परीक्षार्थियों को फ्री वाहन सुविधा उपलब्ध करा रही है? अगर हम यहाँ पर बात करें ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर होगा, जे डबल ई मेंस। ठीक है, आपको पता है जे डबल ई मेंस के एग्जाम हो रहे हैं एक, एक SEPTEMBER से, ठीक है, एक SEPTEMBER से जे डबल ई मेंस के एग्जाम चल रहे हैं। तो मध्य प्रदेश सरकार ने प्रदेश मतलब मध्य प्रदेश सरकार ने अपनी तरफ से परीक्षा के लिए जो भी परीक्षार्थी हैं मध्य प्रदेश के, उनको फ्री वाहन सुविधा उपलब्ध करा रही है सेंटर तक पहुंचने के लिए, ताकि इन लोगों को सुविधाएं मिल सके। बस और ट्रेन वगैरह क्योंकि अभी नहीं चलाई जा रही हैं, तो मध्य प्रदेश की तरफ से, मध्य प्रदेश सरकार की तरफ से एक अच्छी मतलब ये सुविधा है उन लोगों के लिए जो गरीब हैं और जो एग्ज़ाम नहीं देने जा पा रहे हैं। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। प्रदेश में ऐसा पहली बार हुआ है कि प्रदेश सरकार ने अपने खर्च से केंद्र के एग्ज़ाम में परीक्षार्थियों को फ्री वाहन सुविधा उपलब्ध करा रही है। ठीक है, क्योंकि जे डबल ई मेंस एक केंद्र सरकार का एग्ज़ाम है और प्रदेश सरकार इसमें अपने खर्च से जो स्टूडेंट है, जो भी एलिजिबल हैं एग्ज़ाम जिन्होंने फॉर्म फिल किया था, उनको अपने पैसे से मतलब प्रदेश सरकार परीक्षार्थियों को फ्री वाहन सुविधा उपलब्ध करा रही है सेंटर तक पहुंचने के लिए दूसरे शहरों में। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। आज के हमारे CURRENT AFFAIRS के क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं। यहाँ पर हम बात करेंगे स्टैटिक जीके के क्वेश्चन की। अगर हम यहाँ पर बात करें आज के स्टैटिक जीके का क्वेश्चन जो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, इसमें है मध्य प्रदेश के प्रसिद्ध अमृतलाल बेगड़ जी को अन्य किस नाम से जाना जाता है। ठीक है, चार ऑप्शन दिए गए हैं, एक राइट है, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? इनमें भी चार ऑप्शन, एक राइट है, आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। ठीक है, दोनों क्वेश्चन के आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताने हैं। और अगर नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करें कल के क्वेश्चंस के आंसर की, 4 SEPTEMBER 2020 के प्रश्नों के सही उत्तर की, तो काफ़ी लोगों के आंसर सही थे। और इसमें अगर हम बात करें फर्स्ट क्वेश्चन की, मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी की लंबाई कितनी है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर था, 1077। ठीक है, 1077 किलोमीटर मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी की लंबाई है। ठीक है, और अगर हम यहाँ पर बात करें तो टोटल लंबाई की अगर हम बात करें पूरे भारत में नर्मदा की लंबाई, ठीक है, अमरकंटक से निकलकर बात करें तो इसकी कुल लंबाई दस सौ, सॉरी यहाँ पर कुल लंबाई हो जाएगी 1315 किलोमीटर। ठीक है, और सिर्फ अगर मध्य प्रदेश की बात करें तो 1077, एक दो लोगों ने 1315 भी लगाया था, तो ये गलत है। ये पूरे इंडिया में नर्मदा जहाँ तक फैली हुई है, ठीक है, वहाँ तक की है। और ओनली अगर हम एमपी की बात करें तो 1077 किलोमीटर है यहाँ पर। ठीक है, ये आपको याद रखना है।
और नेक्स्ट यहाँ पर हम अगर बात करें प्रभाष जोशी अवार्ड की, तो प्रभाष जोशी अवार्ड मध्य प्रदेश में किस खेल को दिया जाता है? अगर बात करें यहाँ पर तो मलखम्ब खेल को मध्य प्रदेश में प्रभाष जोशी अवार्ड दिया जाता है, ठीक है। और मलखम्ब मध्य प्रदेश का प्रदेश से यानी कि राजकीय खेल है। तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। Thanks for watching my videos. Please video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और किसी भी क्वेश्चन में आप लोगों को डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you.